नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी ने ओमिक्रोन एक्सी पर सीएम Hemant को चेताया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के साथ कल दोपहर 12 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संवाद किया। देश में कोरोना की चौथी लहर आने के प्रबल संकेतों के बीच पीएम मोदी राज्य में कोरोना वायरस संक्रमण से निपटने की तैयारियों के बारे में सीएम को अलर्ट किया। इस क्रम में ओमिक्रोन के वेरिएंट के बारे में चेतावनी देते हुए कहा कि यूरोपीय देशों के हालात देखकर हमें अभी से ही सतर्क रहना होगा। कोविड प्रोटोकॉल, नए मामलों में बढ़ोतरी, अस्पतालों में कोविड वार्ड, ऑक्सीजन प्लांट और कोरोना वैक्सीनेशन के बारे में भी पीएम ने बात की। फिलहाल Jharkhand में गिने चुने संख्या में कोरोना वायरस संक्रमित मिल रहे हैं। हालांकि कई जिलों में कोरोना संक्रमण की जांच ही बंद कर दी गई है। स्वास्थ्य विभाग को रैंडम जांच करने के निर्देश दिए गए हैं। मौसम विभाग के अनुसार बुधवार को इस सीजन का गर्मी के सभी रिकॉर्ड टूट गए हैं। बता दें राज्य में सबसे अधिक तापमान धनबाद का रहा। धनबाद शहर का अधिकतम तापमान 45 डिग्री व न्यूनतम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस रहा। यह इस सीजन का सबसे गर्म दिन है। गुरुवार को भी शहर का 45 डिग्री अधिकतम तापमान रहने व लू चलने का अनुमान है। वहीं शुक्रवार को भी 41 डिग्री तापमान रह सकता है। मौसम केंद्र Ranchi की माने तो 28 व 29 अप्रैल को मौसम शुष्क रहेगा, आसमान भी साफ रहेगा। 29 अप्रैल को धनबाद में लू चलने की संभावना जताते हुए अलर्ट भी जारी की गई है। वहीं 30 अप्रैल से गर्मी से राहत मिल सकती है। अधिकतम तापमान में 2 से 3 डिग्री की गिरावट दर्ज होगी। जून के पहले हफ्ते में बीएड प्रवेश परीक्षा। Jharkhand के सरकारी एवं गैर सरकारी बीएड संस्थानों में नामांकन के लिए बीएड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा जून के पहले या दूसरे सप्ताह में होगी। Jharkhand संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद ने इस परीक्षा में शामिल होने के लिए योग्य अभ्यर्थियों से 30 अप्रैल से 15 मई तक ऑनलाइन आवेदन मांगे हैं। पार्षद ने इसे लेकर सूचना जारी कर दी है। दो वर्षीय बीएड पाठ्यक्रम में पचासी प्रतिशत सीटें Jharkhand स्थित विश्वविद्यालयों से उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित रहेगी। बाकी बची पंद्रह प्रतिशत सीटें खुली रहेंगी। Jharkhand में दो मई से बिकेगी क्यूआर कोड वाली शराब। Jharkhand में अब नई उत्पाद नीति के अनुसार दो मई से राज्य में शराब की बिक्री शुरू हो जाएगी। इसकी तैयारी जोर शोर से चल रही है। शराब की अवैध तस्करी रोकने व राजस्व बढ़ाने के लिए ट्रैक एंड ट्रेस पर जोर दिया जाएगा। इसके अलावा अब शराब क्यूआर कोड आधारित सुरक्षा होलोग्राम वाले शराब ही राज्य में बिकेंगी। इसका सख्ती से अनुपालन कराने को लेकर ही उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के सचिव विनय कुमार चौबे ने बुधवार को राज्य के सभी सहायक आयुक्त उत्पाद तथा अधीक्षक उत्पाद के साथ बैठक की। बैठक में यह सहमति बनी है कि आगामी एक मई को ड्राई डे रहेगा। उक्त तिथि को राज्य में शराब की बिक्री नहीं होगी।
सीएम Hemant के खिलाफ कार्रवाई के पर्याप्त आधार। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में घिरने के बाद Jharkhand का सियासी पारा चढ़ गया है। राज्यपाल रमेश बैस ने इस सिलसिले में बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह से नई दिल्ली में मुलाकात की। इस दौरान राज्यपाल ने Jharkhand की राजनीतिक गतिविधियों से अवगत कराया। साथ ही पत्थर खदान लीज मामले में राजभवन द्वारा दी गई अब तक की कार्रवाई की जानकारी दी। सूत्रों के मुताबिक राज्यपाल रमेश बैस ने प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को बताया कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ अनियमितता से संबंधित दस्तावेज उनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए पर्याप्त हैं। इधर दिल्ली में राज्यपाल के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री से मिलने के बाद राज्य की राजनीतिक गतिविधियां तेज हो गई है। पंचायत चुनाव रद्द कराने की मांग को लेकर दूसरे दिन भी आंदोलन जारी। पंचायत चुनाव को रद्द कराने की मांग को लेकर लातेहार में टाना भक्तों का आंदोलन दूसरे दिन भी जारी रहा। बुधवार को टाना भक्तों ने टोली बनाकर प्रखंड सह अंचल कार्यालय, अनुमंडल कार्यालय, वन प्रमंडल समेत कई कार्यालयों में अधिकारी व कर्मियों को बाहर निकालकर ताला लगा दिया। इस दौरान वन प्रमंडल कार्यालय में डीएफओ रोशन कुमार ने टाना भक्तों को काफ़ी समझाया, लेकिन किसी ने एक नहीं सुनी। वन प्रमंडल कार्यालय में ताला लगाने के बाद सभी टाना भगत समाहरणालय पहुंचे और आंदोलन स्थल पर बैठ गए। जेएसएससी में दसवीं बारहवीं अनिवार्य के खिलाफ अगली सुनवाई 11 मई को होगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग नियुक्ति में दसवीं और बारहवीं की अनिवार्यता के खिलाफ दाखिल याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट में सुनवाई टल गई है। सुप्रीम कोर्ट के वरीय अधिवक्ता मुकुल रोहतगी के कोरोना संक्रमित होने की वजह से समय की मांग की गई, जिसे अदालत ने स्वीकार कर लिया है। मामले में अगली सुनवाई 11 मई को होगी। बस संचालकों ने स्कूल बसों के कागज अपडेट के लिए एक माह का समय मांगा। Jharkhand बस ऑनर्स एसोसिएशन ने स्कूली बसों के कागजात अपडेट कराने के लिए एक माह का समय Ranchi उपायुक्त से मांगा है। इस संबंध में एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष सच्चिदानंद सिंह ने उपायुक्त को ज्ञापन सौंपा है और इसकी प्रतिलिपि परिवहन विभाग को भी दी है। एसोसिएशन ने कहा है कि वैश्विक महामारी कोरोना के चलते Jharkhand में भी लॉकडाउन, स्कूल बंद थे, ऐसे में बसें नहीं चली, बस का व्यवसाय पूरी तरह से ठप था। हालांकि सरकार ने अन्य परिचालित बसों के पथ कर में छूट दी, पर स्कूल बसों को इसका लाभ अभी तक नहीं मिला, जिस कारण अभी तक स्कूल बसों का रोड टैक्स अपडेट नहीं है। Jharkhand में वेंडर के रूप में काम करेगी सरस्वती वाहिनी। Jharkhand में अब सरस्वती वाहिनी संचालन समिति वेंडर के रूप में काम करेगी। इन्हें अब तीन महीने की अग्रिम राशि मिलेगी। इससे वे मध्याह्न भोजन से संबंधित सामग्री खरीद सकेगी और स्कूलों में मिड डे मील का संचालन हो सकेगा। इसके लिए मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने सभी जिलों के उपायुक्तों और डीएससी को दिशा निर्देश दे दिया है। साथ ही अप्रैल, मई और जून के पचपन कार्य दिवस के लिए एक सौ छह करोड़ रुपए आवंटित भी कर दिया है।
भाजपा का हाहाकार प्रदर्शन। Jharkhand में बिजली पानी के मुद्दे को लेकर भाजपा नेता और कार्यकर्ता सड़क पर उतरे हैं। बुधवार को भाजपा Ranchi महानगर की ओर से सैकड़ों की संख्या में भाजपा नेता कार्यकर्ता मेयर आशा लकड़ा के आवास के समीप पंडित दीनदयाल उपाध्याय के प्रतिमा के समक्ष जमा होकर कचहरी चौक तक हाहाकार प्रदर्शन किया। इस दौरान पार्टी नेताओं ने Hemant सरकार पर जमकर निशाना साधा। धन्यवाद।